हमारे सामने वो है हमारी पहली करश्ड कार और आज के दिन हम लोग जीटिये 5 में ऐसी ही साथ करश्ड कार्स को चोरी करने वाले हैं लेकिन यार फ्रेंकलिन ये वाली जो कार है इसके बगल में कितना खतरनाक सा मॉंश्टर है तो हमें इस कार को चोरी करने के लिए कोई और रास्ता ढुड़ेना पड़ेगा अराम से फ्रेंकलिन मेरे दोस्त हम लोग एकदम धीरे धीरे आगे चलते हैं और एक सिकेंड ये तो एक खतरनाक सा पेट्रोल पंप है मेरे पास एक सांदार सा आइडिया है हम लोग अपना इश्टिकी बॉम लेते हैं ओके एक और हम लोग एक उस तरफ फेक देते हैं बहुत सही Franklin क्या बात है एक इस्टी की बॉम इस तरफ बहुत सही अब अराम से Franklin हम लोग जल्दी से आगे चलते हैं और जल्दी से हम लोग इस जगा पे छुप जाते हैं यार क्या बात है तो चलो जल्दी से उसे ब्लाश्ट किया जाए एक सेकेंड ये अजीब सी आवाज कैसी थी म मुझे जल्दी से चेक करना पड़ेगा येस दोस्तों ये देखो हमारा प्लैन काम कर चुका है हम लोग जल्दी से आगे चलते हैं और यही मौका है हम लोग इस कार के अंदर बैठ जाते हैं ओ यार ये मेरी कार का इंजन आवाज कैसा कर रहा है ओ भाई फ्रेंकलिन ये देखो ये जो मंच्टर है इसे तो हमारे बारे में पता चल चुका है और यार ये तो गलत सीन हो गया हमें जल्दी से इस कार को लेके फटा फट यहां से निकलना पड़ेगा ये देखो दोस्तों ये है मेरा एक टॉप सीक्रेट बिलियन डॉलर बेस और आज के दिन हम लोग अपनी सारी कार्स को इसी बेस के अंदर पार्क करेंगे तो दोस्तों हम लोग अपनी दूसरी कार को लेने इस सामने कंस्ट्रक्शन एरिया पे आ चुके है और अरे भाई यहाँ पे कितना खतरनाक सा मंस्टर है तो हमें इसकी कार को छोरी करने के लिए कोई और रास्ता ढुड़ेना पड़ेगा चलो मेरे दोस्त हम लोग इस रास्ते से जल्दी से इस कंस्ट्रक्शन एरिया के अंदर चलते हैं चलो यार तो हम लोग इस वाले जगा पे आ चुके हैं और भाई यह देखो यह खतरनाक सा मंस्टर है और इसकी कार बहुत आसम है मैं इस दुनिया का बादसा हूँ कोई मेरा कुछ नी भी गाड़ सकता अरे यार तुमने सुना वो अपने आपको बादसा कह रहा है उसे नी पता कि हम लोग कुछी देर में उसकी कार को छोरी करेंगे लेकिन हम लोग इस काम को करेंगे कैसे और हाहा यह देखो यहां हमारे सामने एक बंदा है हेलो सर क्या हाल चाल है अरे सर मैं क्या बता हूँ मेरा हाल बहुत बुरा है मेरे घर पे पैसों की तंगी चल रही है मैं तुम्हारी पैसों की तंगी को दूर कर सकता हूँ अगर तुम उस सामने वाले मॉंच्टर का किसी तरह ध्यान भटकाओगे हाँ सर मैं ये काम पक्का कर दूँगा लेकिन आप कितना पैसा देंगे मैं तुम्हें पूरे के पूरे 50,000 डॉलर्स दूँगा अरे सर ये तो कितने सारे पैसे हैं मैं जल्दी से आपका काम करता हूँ हो हो फ्रेंक्लिन येस क्या बात है हमारा प्लैन कितना मस्त काम कर रहा है और ये बंदा सामने की तरफ जा रहा हम लोग अराम से इस जगा पे छुप जाते हैं हेलो सर आपका क्या हाल चाल है मैं यहां का एक वर कर हूँ तुम मुझे परिसान क्यूं कर रहे हो जल्दी से यहां से भाग जाओ सर क्या आपको मुवी देखना पसंद है मुझे तो बहुत पसंद है मुवी देखना नहीं नहीं मुझे बिलकुल पसंद नहीं है मुझे तो लोगों का सिकार करना पसंद है अरे सर प्लीज मुझे डराईए मत मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है येस यार फ्रेंकलिन क्या बात है वो बंदा उस मॉंस्टर का कितना मस्त ध्यान भटका रहा है यही मौकाई हम लोग जल्दी से उसकी कार को चोरी करते हैं ओके दोस्तों तो हम लोग चलते चलते इस वाले जगा पे आ चुके हैं और फ्रेंकलिन यही मौकाई हम लोग जल्दी से आगे चलते हैं और इस कार के अंदर बैट जाते हैं औरे एक सिकिंड ये आवाज कैसी थी औरे यार फ्रेंकलिन ओ ये तो हमारी उपर गोली चलाने लगा है हमें फटा फट से इस कार को लेके यहां से निकलना पड़ेगा येस यार तो इसी के साथ हम लोग अपने सांदार से बेस पे आ चुके हैं और क्या बात है यार इस कार की स्पीड बहुत तेज है हमारी थल्ड कार इस सामने वाले जगपे है लेकिन एक सिकिंड फ्रेंकलिन ये देखो यहां पे एक कितना खतरनाक सा मॉंच्टर है यार ये देखने में कितना ज़्यादा डरावना है हम लोग एकदम धीरे धीरे छुपके छुपके आगे चलते हैं और आराम से इस जगपे छुप जाते हैं और ये देखो दोस्तों हमारे सामने एक सांदार सी ब्लैक कलर की कार है मेरे ख्याल से हमें उसी कार को चोरी करना है आराम से फ्रेंकलिन एकदम धीरे धीरे एकदम येप तो अब हम लोग चलते चलते इस वाले जगा पे आ चुके हैं लेकिन यार हम लोग इस कार को आखेर चोरी कैसे करेंगे रुको मुझे कुछ आइडिया ढूडने दो और एक सिकेंड हमारे पास तो इश्टिकी बॉम है हम लोग जल्दी से इश्टिकी बॉम लेते हैं औ जालो दोस्तों तो अब हम लोग बिल्कुल तयार हैं हम लोग जल्दी से अपना स्नाइपर लेते हैं और इसे खोलते हैं अराम से यहाँ पे सूट करते हैं और भाई फ्रेंकलिन यहाँ पे कितना बड़ा धमाका हुआ रुको हम लोग चेक करते हैं और एक सिकेंड येस या ये जो मॉंस्टर है ये तो मर चुका है यही मौका है हम लोग जल्दी से यहां से उतरते हैं और इस सांदार सी कार के अंदर बैट जाते हैं हम लोग जल्दी से इस कार को लेके यहां से निकलते हैं वैसे औरे एक सेकेंड यह जो कार है इसके अंदर कितना सांदार सा मसीन गन लगा है एक और सांदार सी कार हमारे इस ऑसम से कलेक्शन में आ चुकी है और हम लोग इसे भी यहाँ पे पार करते हैं हमारी अगली कार इस सामने वाले जगा पे है लेकिन एक सेकिंड फ्रेंकिलिन ये देखो ये सब कितने खतरनाक से जोकर है औरे यार ये सब देखने में कितने खतरनाक हैं तो हमें इस कार को चोरी करने के लिए कोई और रास्ता ढुड़ेना पड़ेगा और ये देखो दोस्तों यहाँ पे आगे जाने का रास्ता है तो हम लोग इस तरह से इस जगा पे आ चुके हैं अब हम लोग क्या इसकी उपर चाड़ सकते हैं औरे यार येस क्या बात है हम लोग इस तरीके से इस बिल्डिंग के रूफ टॉप पे आ चुके हैं लेकिन यार हम लोग इस जोकर को मारिंग कैसे एक सेकेंड मेरे पास एक बहुत मस्त आईडिया आया है ये देखो भाई लोग मेरे पास एक सांधार सा आरपीजी है हम लोग जल्दी से इस आरपीजी को लेते हैं और यहाँ पे एक एक्स्प्लोसिव बैरेल है तो चलो हम लोग जल्दी से इस आरपीजी को इस पे सूट करते हैं ओहो फ्रेंकिलिन समल के यार हम लोग जल्दी से खड़ा होते हैं और जल्दी से चेक करते हैं और ये येस यार हमारा आइडिया कितना मस्त काम किया है और हमने इस तरह से सारे क्लाउन को मार दिया है चलो जल्दी से हम लोग इस सांदार सी कार में बैठते हैं और फटा फट यहां से बाहर निकलते हैं। हमने अपनी फूर्थ कार को भी इस सांदार से कलेक्शन में ला दिया है। और सही में यार आज का कलेक्शन बहुत ज़्यादा मस्त है। तो दोस्तों जो हमारी अगली कार है वो इस सामने वाले जगा पे है। हेलो सार क्या हल चाल है। हेलो सार मैं तो ठीक हूँ। अच्छा सार सुनिए मुझे आपसे एक काम है क्या आपको पता है कि यहां आस पास कोई मौंच्टर रहता है। हाँ सार यहां पहाडों के साइड में एक खतरनाक सा गुरिल्ला रहता है। ओके सार आपका बहुत बहुत सुक्रिया तो आपने हमारी काफी मदद की है। तो मैं इसके लिए आपको एक गिफ्ट देना चाता हूँ। यह लिजिए एक सानदार सा पंच और हम लोग इसके सारे कपड़े को पहन लेते हैं। क्या बात है फ्रेंकलिन बहुत सही तुमने तो कमाल कर दिया। अब हम लोग जल्दी से इस कार में बैठते हैं। और एक सिकेंड यार ये जो मॉंस्टर है ये कितना जोर जोर से चीख रहा है। हमें जल्दी करनी पड़ेगी। ऐसे सही में फ्रेंकलिन ये वाली जो कार है ना इसकी स्पीड काफी ज़्यादा स्लो है। और औरे यहाँ पे एक कितना खातरनाक सा गोरिल्ला है। यार मुझे काफी ज़्यादा डर लग रहा है। हम लोग जल्दी से अपनी कार को लेते हैं और इसे यहाँ पे पार्क करते हैं। लेकिन यार दोस्तों हमारे पास एक एडवांटेज है कि हमने एक मेकैनिक का कपड़ा पहना है। तो हेलो गोरिल्ला सर क्या हाल चाल है। आपकी जो ये कार है ये कितिनी ज़्यादा बेकार हो गई है। मैं इसे थोड़ा सर्विस करवा के लाता हूँ। खीक है सर्विस करवा के जल्दी लाना। ओ भाई ये सियार इस गोरिल्ला ने हमें परमीसन दे दिये। ये सियार क्या बात है। फ्रेंकलिन अराम से हम लोग इस कार को लेके यहां से बाहर निकलते हैं। हम लोग इस वाली कार को भी लेके अपनी इस बेस पे आ चुके हैं। तो चलो हम लोग जल्दी से इसे भी यहां पे पार करते हैं। तो दोस्तो हम लोग अपनी लाश्ट कार को लेने इस वाले जगा पे आ चुके हैं अरे लेकिन एक सेकिंड फ्रेंक्लिन ये देखो अरे भाई ये सब कितने खतरनाक से प्राडी है यार मैंने कभी भी इतने अजीब से मॉंस्टर को नहीं देखा था चलो कोई नी फ्रेंक्लिन हम लोग उन सब को इगनोर करते हैं और जल्दी से इस कार को चोरी करने का कोई रास्ता ढुड़ते हैं और एक सेकिंड क्या हम लोग इसकी उपर चड़ सकते हैं ओ मैं येस क्या बात है हम लोग काफी सही कर रहे हैं अराम से यहां से जंप करते हैं येस बहुत सही फ्रेंक्लिन मेरे दोस्त एकदम समल के इन सब मॉंस्टर को जरासा भी पता नहीं चलना चाहिए एकदम अराम से हम लोग इस कार के अंदर बैठ जाते हैं औरे भाई क्या बात है इस कार का इंटीरियर कितना ज्यादा मस्त है चलो हम लोग जल्दी से इस कार को अपने बेस पे ले चलते हैं इसी के साथ दोस्तो हमारी लाश्ट कार भी इस सांदार से बेस पे आ चुकी है तुम्हारी इन में से फेवरेट कार कौन सी है नीचे कमेंट में जरूर बताना तब तक के लिए पीस